बेहत जहरीले साबों की श्रिंखला में शाविल रसेल वाइपर का आज अलमोडा के पानी उडियार महले के एक घर में सुरक्षित रेस्क्यू किया गया बता दे कि यह दुनियावा भारत की खतरनाख साबों में किरा जाता है इस साब का जहर इतना खतरनाख होता है कि अगर किसी इंसान को काट ले तो कुछी देर में उस व्यक्ति के खूल में कलाटिंगों शुरू हो जाती है और मल्टिपल औरगन फेल हो जाते है जिससे कुछी समय में इंसान की मौत भी हो सकती है बता दे कि महला पानी उड्यार में राजंद्र परसाथ पंडे के मकान की गली में एक रसेल वाइबर साब आ गया जिसकी सुचना समाचिक कारिकरता अधिशेक जोशी द्वारा निवर्तबान समसर लक्षमिश्वर बाट अमिसाम मौलू को दी गई इसके बाद अमिसाम मौलू ने रेंजर मोहन राम को अफगत कराया और ततकाल रेंजर मोहन राम ने बन विबाद के करमचारियों को बेजा इसके तुरंत बाद अमिसा मोलू बन विबाद के राहुई मन्राल नीरज बेगी विरेन जीना गोलू बट मौके पर पहुँचे एवम साम का सफल रेस्क्यू का उसे पगड़ लिया इसके पस्चाद वहाँ पर निवर्त्मान सवासत अमिसा एवमिस्तानी नागरिक राजन परसाद पांडे दीपा पांडे राजन भुमार पंत चित्रा पंत प्रेमा पांडे रमेज चंद्र पांडे पूरन चंदर उपाद्याई जीवन चंदर उपाद्याई हेमा उपाद्य करमचारियों की काफी सराना करते हुए कहा कि वन विबाद के ये करमचारी लगातार जन समानने की मदद कर रहे है